Hello friends, welcome to Divya's Kitchen. Friends, चलिए आज बनाते हैं बढ़िया से nariyal ke laddu, क्योंकि त्योहार आ रहे हैं तो क्यों ना ये मिठाइयाँ हम घर में अपने ही हाथों से बनाएं और इन त्योहारों को और भी बढ़िया बना दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की रेसिपी कोकोनट के लड्डू के साथ, जो बनानी इतनी सिंपल है ना कि ये वीडियो देखने के बाद एक ट्राई तो आप ज़रूर करने वाले हैं। और त्योहारों पे आप मिठाइयाँ बाजार से नहीं लाएंगे क्योंकि ये इतने ईजी हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं nariyal ke laddu. सबसे पहले ना एक हैवी बॉटम पैन लेना आपको, उसमें आपने डालना है एक चम्मच घी। अब उसमें मैं ले रही हूँ ये डेसिग्नेटेड कोकोनट, नारियल का बुरादा, बड़े आराम से मिल जाता है मार्केट में। मेरे पास ये मेजरिंग कप्स हैं तो मैं इससे मेजर कर रही हूँ। आप घर की कटोरी से मेजर कर रहे हो तो हम जो चीज़ें भी डालेंगे ना उसके अकॉर्डिंगली डालेंगे। अब हल्की आंच पे, लो फ्लेम पे हमने नारियल को ना इस तरह से भूनते हुए जाना है। ये ध्यान रखिएगा कि फ्लेम जो है वो हल्की होनी चाहिए, सिम होना चाहिए और लगातार चलाते रहना चाहिए। दो से तीन मिनट में एकदम से भुन जाएगा ये। अब इसमें हम डालेंगे एक चौथाई कप दूध। जिस कटोरी से आपने नारियल मेजर करा था उसी कटोरी से मेजर करके आप दूध डाल दीजिए। दूध से ना इसमें अलग से एक मॉइस्चर भी आएगा और बहुत अच्छा एक फ्लेवर भी आएगा। ये सारी कुकिंग हम लो फ्लेम पे करेंगे, ये ध्यान रखिएगा, इनका रंग नहीं चेंज होना चाहिए। अब इसे हमने तब तक चलाना है जब दूध, जब तक ना दूध एकदम से सूख नहीं जाता, एकदम से ड्राई नहीं हो जाता। आप ये खुद देखोगे। अब इसमें एक और मज़ेदार फ्लेवर देने के लिए मैं डाल रही हूँ मिल्क पाउडर, जिसे हम डेयरी वाइटनर भी कहते हैं, वो डालेंगे। यहाँ भी गैस लो ही रखिएगा। डेयरी वाइटनर से ना इसमें बड़ा क्रीमी टेक्सचर आएगा, जैसे मावे जैसा स्वाद आता है ना, मार्केट से लेकर आते हो तो वही सेम फ्लेवर मिल्क पाउडर करेगा। अब आप देखोगे मिल्क पाउडर भी इसमें आराम से हो गया, एकदम से ड्राई ड्राई है ना, सूखा हो गया। अब गैस बंद कर दीजिए और इसको बिल्कुल ठंडा होने दीजिए। ये देखिए, अब चाहे एक अलग बर्तन में निकाल दीजिए क्योंकि पैन भी गर्म है, ये ध्यान रखिएगा इसका कलर नहीं चेंज होना चाहिए। अब बिल्कुल ठंडा होने के बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। यहाँ पर पिसी हुई चीनी आप डालिएगा, जितना आपने मिल्क पाउडर लिया था उतनी ही हम चीनी ले रहे हैं। बस इसे हमने मिक्स कर लेना है। चीनी आपको कम इसलिए लग रही होगी क्योंकि जो मिल्क पाउडर होता है ना उसमें भी मीठा होता है, इसीलिए। अब आपको देखना, देखो इस तरह से आप करोगे ना तो ये लड्डू बंधने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि कोकोनट में भी ऑयल होता है तो इसे ज़्यादा तेल की भी ज़रूरत नहीं है। अब बस इसे बांधना शुरू करोगे तो ये लड्डू फॉर्म में आना शुरू हो जाएगा। साइज़ आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से ले सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटे-छोटे ही लड्डू बना रही हूँ, आप मीडियम साइज़ में या कम बनाना चाहते हैं तो बड़े बना लीजिए, बट मैं सजेस्ट करूँगी मीडियम साइज़ में बनाइएगा, बनने भी आसान है और खाने भी आसान है, बहुत टेस्टी बनता है। ये देखिए इस तरह से आप दबाते जाओगे ना, आप देखोगे आपके हाथों पे भी घी जैसा फील हो रहा है और बड़े आराम से बंध रहे हैं। अगर इनकेस नहीं बंधते हैं तो एक दो चम्मच दूध के डाल दीजिए या आप गर्म करके घी डाल दीजिए। ये देखिए आराम से ना आप देखिए इसके लड्डू बन जाते हैं। और ये देखिए ये लड्डू बन के तैयार हो गए हैं, इतने फ्रेश लड्डू हैं ना। अभी एक चीज़ और करेंगे हम, क्योंकि ये तो बन गए सिंपल से लड्डू, लेकिन हम मार्केट टच भी तो देना ना, कैसे? इन लड्डू को हम कोट करेंगे नारियल के बुरादे के साथ। जो नारियल हमने पहले रोस्ट करा था ना, अब ये बुरादे में हम इसकी कोटिंग कर देंगे। इसे कोई रोस्ट नहीं करना है, कुछ नहीं करना, बस खाली लड्डू आप इसमें रोल कीजिए। ये देखिए इन पे कोटिंग हो गई। अब इसको और गार्निश करने के लिए मैंने ऊपर, अब डॉट जो देख रहे हो ना, मैंने थोड़े से दूध में केसर डिप करा था, दूध ने अपना रंग चेंज कर लिया और वो हल्के हल्के से डॉट्स मैंने ऊपर दे दिए जो देखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं। और केसर के साथ इसे सजाइए, गार्निश कीजिए और इंजॉय कीजिए ये त्यौहार Divya's Kitchen के साथ। Thank you.